Hello friends, welcome back to my channel. और आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ में अपने किचन के monthly cleaning का रूटीन शेयर करने वाली हूँ कि किस तरीके से मैं महीने में एक बार अपनी पूरी किचन को खाली करके कैसे उसकी साफ़ सफाई करती हूँ, ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, क्योंकि बारिश का मौसम आने वाला है और किचन एक ऐसी जगह है जिसमें कि कॉकरोच वगैरह बहुत जल्दी हो जाते हैं, तो इस वजह से monthly cleaning, monthly deep cleaning करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले मैंने किचन को अच्छे से क्लीन कर लिया और ये सारे डब्बों को मैंने उतार लिया था, स्टैंड वॉश करके उसको सुखा लिया और अब फिर से मैं सारे डब्बों को लगा रही हूँ उस स्टैंड में जिस तरीके से वो सेट थे। बस इसमें मैंने एक चीज़ का ध्यान रखा है कि ये चीज़ मैंने देख ली है कि कौन से डब्बों को मुझे धुलना है या फिर कौन सी चीज़ें डिस्कार्ड करनी है, पुरानी हो गई हैं या कौन से डब्बे बहुत ज़्यादा गंदे हो गए हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो कि खाली हो गए थे, उसको मैंने वॉश करके सुखा के और फिर उसमें मैंने सामान भर के रख दिया। तो बस यही काम कर रही हूँ मैं, फटाफट से शॉर्ट आउट कर रही हूँ डब्बों को कि किसको यूज़ करना है और किसको अभी क्लीन करने को रखना है। इसके बाद ये करने के बाद में मेरी ये छोटी सी जो ट्रे है वो भी साफ़ हो गई, उसको भी मैंने धुल दिया था, सूख गई है। तो अब मैं सोच रही हूँ कि उसको नीचे ना रख के मैं इस तरीके से हैंग कर दूँगी, क्योंकि ये छोटी सी स्टैंड है तो इसके ऊपर मैं वो ऑयल या फिर घी या फिर जो सॉस होती हैं या इस तरह की छोटी छोटी सी चीज़ें जो होंगी वो इसके ऊपर मैं हैंग कर दूँगी, क्योंकि नीचे रखने से ना नीचे रैक के ऊपर भी स्टेन आ जाता है तेल का, तो इसलिए। और ये जो छोटे छोटे मसालों के डब्बे हैं इसको भी मैं इसी में डाल दूँगी। ये ऐसे मसाले हैं जो बहुत कम इस्तेमाल होते हैं, जैसे पाव भाजी मसाला है, कसूरी मेथी है और शिकंजी पाउडर है। तो ये सारी चीज़ों को मैंने रखने के बाद में ये एक छोटा सा ट्रे बच गया है जिसमें छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, थोड़ी बहुत सी मेडिसिन है, कुछ खाली शीशियाँ हैं जिनको मुझे खाली करना है वॉश करने के लिए, तो उनको मैंने अभी यहीं नीचे रख दिया है, बाद में उनको मैं शॉर्ट आउट करके क्लीन करूँगी। और फिर ये रिफाइंड का पैकेट था, चूँकि रिफाइंड का डिब्बा मैंने अभी वॉश किया है तो इसलिए मैंने उसको अभी ऐसे ही रख दिया, फिर बाद में मैं उसको फिलअप करूँगी। और ये छोटा सा एक कार्टन है जिसमें छोटी मोटी से टॉयज़ रखे हुए हैं श्रेणिका के, जो कि उसको रेगुलर ज़रूरत होती है, तो वो यहीं प्लेटफॉर्म पे वो कहीं भी मैं रखूँगी ले आके वो यहीं रख देगी। तो ऊपर की क्लीनिंग, ओहो मतलब सफाई करने के बीच में इन लोगों का आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है बच्चों का। तो ऊपर के प्लेटफॉर्म की क्लीनिंग करने के बाद में अब ये मैंने नीचे का पोर्शन, जैसा कि आप लोग को पता है कि मेरा किचन जो है ये ओपन स्टाइल का किचन है, तो इसलिए इसकी क्लीनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है क्योंकि चीज़ें बहुत ही अनऑर्गेनाइज़ हो जाती हैं यूज़ करने के साथ साथ। तो मैंने सबसे पहले सारी चीज़ों को हटा करके और वहाँ के अच्छे से डस्टिंग और जो भी वहाँ पर जाले लगे हुए थे उन सारे सबको अच्छे से साफ़ करके और एक अच्छे सा वहाँ पे पोछा लगा दिया ताकि चीज़ें बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाए। और फिर मैंने देखी इस तरीके से उसकी से, उसको सेट कर दिया। अब दूसरा जो मेरा टारगेट है वो है इस तरफ के रैक की क्लीनिंग करनी है, मतलब इधर जो सामान रखा हुआ है उसको हटाकर और फिर ऑर्गेनाइज़ करना। तो सबसे पहले मैं सारी चीज़ों को हटा लूँगी और उसके बाद जो भी चीज़ें समेटने वाली हैं मतलब एक साथ रखने वाली हैं, उसको इकट्ठे रख दूँगी और जिन चीज़ों को हटाना होगा मैं हटा लूँगी। बट इतना करने के बाद मतलब जैसे ही मैंने स्टैंड वगैरह हटाया तो सबसे मतलब जो मोस्ट डरावनी चीज़ होती है ना किचन की, वो निकल के सामने आ गई और वो थी छिपकली। आप लोग को भी दिख रही होगी मतलब यूजुअली मेरे किचन में छिपकली कॉकरोच दिखते नहीं है, लेकिन आज चूँकि मैंने इसीलिए deep cleaning करना ज़रूरी भी होता है, क्योंकि ये लोग जब दिख जाते हैं तो बिल्कुल जान आधी हो जाती है। और ये एक बहुत अच्छा चांस होता है अपने बच्चों को डराने का कि चप्पल पहन के रहा करो घर में, वरना ऐसे कॉकरोच और छिपकली घूमते रहते हैं। तो इस तरीके से आ, मतलब मेरे सफ़ाई का जो टाइम था वो एक से डेढ़ घंटा बढ़ बढ़ गया था सिर्फ इस छिपकली के चक्कर में। छोटी सी छिपकली थी बट इसको भगाने में बड़ी मेहनत लगी थी मुझे। तो उसको भगाने के बाद में मैंने वापस से उस रैक को वहीं पे सेट कर दिया और अच्छे से वहाँ पे झाड़ू करके और जो भी जाला वगैरह था उसको क्लीन कर दिया है। और उसके बाद अब मैं सारे डब्बों को यहाँ पे वापस से सेट कर दूँगी जिस तरीके से उनको इस्तेमाल करना है। जो खाली हो गए होंगे उनको हटा कर वॉश कर दूँगी और बाकी जो बचे होंगे उनको इस तरीके से मैंने क्लीन कर दिया सारा का सारा किचन। आप देख सकते हैं ऊपर का एरिया भी पूरा सेट हो गया है। थोड़ी सी चीज़ें अभी भी रह रही हैं, उसको मैं धीरे धीरे डब्बों को साफ़ करके फिर उसकी सफाई कर लूँगी। पानी की बॉटल है, ये सारे डब्बे मुझे साफ़ करने हैं, जो ये तीनों दिख रहे हैं डब्बे, तो इनको क्लीन करना है तो इनको क्लीन कर दूंगी और बस ये काम ख़त्म हो जाएगा। और ये मेरा बेसिन का एरिया है, ये नीचे का पोर्शन है जो कि बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ था और इसकी सेटिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, तो इसलिए मैंने आज ये पूरी क्लीनिंग का वीडियो बनाया। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा इस चैनल को इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए। मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.